बसपा के राज्यसभा प्रत्याशी रामजी गौतम के प्रस्ताव के तौर पर अपना नाम वापस लेने वाले पांच बागी विधायक अखिलेश यादव से मिलने समाजवादी पार्टी कार्यालय पहुंचे। सभी ने की बंद कमरे में अखिलेश यादव जी से मुलाकात। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल Akhileshiyans में। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री अखिलेश यादव इस समय सुपर एक्टिव नजर आ रहे हैं। माननीय अखिलेश यादव जी ने कुछ ही समय में विभिन्न दलों से आए पूर्व विधायक और सांसदों को समाजवादी पार्टी ज्वाइन कराई, लेकिन माननीय अखिलेश यादव जी ने इस समय एक मास्टर स्ट्रोक खेलकर बसपा के पांच विधायक को अपनी तरफ झुका लिया है। इन पांच विधायकों के अलावा तत्कालीन मुंगरा बादशाहपुर विधानसभा की विधायिका sushma Patel भी समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी से मिलने पहुंची। माना ये जा रहा है कि वे भी समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं। बागी विधायक असलम चौधरी, असलम राइनी, मुस्तबा सिद्दीकी, हाकिम लाल बिंद और गोविंद जाटव ने मंगलवार को भी अखिलेश यादव से मुलाकात की थी। बसपा विधायक असलम चौधरी की पत्नी ने कल ही समाजवादी पार्टी ज्वाइन की थी। इस घटनाक्रम को सपा प्रमुख अखिलेश यादव का पहला मास्टर स्ट्रोक भी कहा जा रहा था। जानकारी के मुताबिक सभी पांच बागी विधायक समाजवादी पार्टी से टिकट चाहते हैं। यह भी सूचना आ रही है कि एक दो और विधायक सपा में शामिल हो सकते हैं। एमएलसी उदयवीर सिंह ने जब मंगलवार को इन पांच विधायकों की मुलाकात अखिलेश यादव से करवाई, तभी इस नाटकीय घटनाक्रम की पटकथा लिख दी गई। सपा ने निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर आखिरी वक्त में प्रकाश बजाज का नामांकन करवा दिया। इसके बाद एक सीट के लिए मतदान तय माना जा रहा था, लेकिन आज जैसे ही बसपा के पांच विधायकों ने प्रस्तावक के तौर पर अपना नाम वापस लिया तो सारा खेल ही बिगड़ गया। अब राज्यसभा चुनाव में प्रकाश बजाज की जीत तय मानी जा रही है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।